Hey everyone, this is Madhu. तो हम लोग कर कर रहे थे वर्तनी शुद्धि। तो कल के वीडियो में हम लोगों ने 300 तक क्वेश्चन कर लिए थे। आज हम लोग 301 से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये बुक है घटनाचक्र पूर्वावलोकन की, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं इसे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने पीडीएफ दी हुई है। और घटना चक्र हिंदी के अलावा उसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और बहुत सारी पीडीएफ्स हैं, ठीक है। और लूसेंट की भी है, और जो भी इंपॉर्टेंट है RO ARO के लिए और जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बुक्स इंपॉर्टेंट है, जितनी मुझसे हो सकती थी सबका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे। तो आप टेलीग्राम में मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है 301। यहाँ पे कह रहा है कि शिकारी ने उस पर गोली चलाई पर पर शेर बच गया, ठीक है। शिकारी ने उस पर गोली चलाई पर शेर बच गया। अब इसको हमें शुद्ध बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? तो इसको देखिए शुद्ध ऐसे बनेगा कि शिकारी ने गोली चलाई पर शेर बच गया, ठीक है। शिकारी ने उस पर गोली चलाई, ये क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा वर्ड्स हो जाएंगे, ये हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। उस पर चलाई नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, शिकारी ने गोली चलाई पर शेर बच गया। जब शेर बच गया तो जाहिर सी बात है शेर पे ही गोली चलाई गई होगी ना, तो इसको हम लोग ऐसे शुद्ध करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह पेड़ जो कोने पर लगा है उसके फल मीठे हैं, ठीक है। तो अब देखिए इसको हम लोग सही कैसे बनाएंगे, तो वह पेड़ जो कोने पर लगा है, कुछ ज़्यादा ही नहीं बड़ा हो गया, तो इसको हम कैसे बनाएंगे, कोने पर लगे पेड़ के फल मीठे हैं, ठीक है। इसको हम डायरेक्टली बोलेंगे कोने पर लगे पेड़ के फल मीठे हैं, ओके। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे गलत क्या है, संज्ञा है, संज्ञा के पहले सर्वनाम लगाए तो ये गलत होता है ना। संज्ञा सर्वनाम का हम जो संज्ञा के पहले सर्वनाम का प्रयोग है, एक साथ हम दोनों का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा क्या है कि सर्वनाम का दो बार प्रयोग हुआ है, ठीक है, एक ही सेंटेंस में दो बार प्रयोग हुआ, ये भी गलत हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे बना सकते हैं, कोने पर लगे पेड़ के फल मीठे, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला कह रहा है सामाजिक कुरीतियों का एकमात्र कारण अज्ञानता है, ठीक है। अब देखिए इसको इसको हम कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पे जो एकमात्र का एकमात्र है इसको हम लोग हटा देंगे, ठीक है। सामाजिक कुरीतियों का कारण अज्ञानता है, ठीक है, एकमात्र कारण अज्ञानता है। तो अब देखिए ये नहीं होगा, ठीक है। तो एकमात्र एकमात्र जो है एक्स्ट्रा वर्ड है, इसको हम हटा देंगे, क्योंकि बात तो वही है जो इसमें कह रहा है वही इसमें कह रहा है, ठीक है। सामाजिक कुरीतियों का कारण क्या है, अज्ञानता है। जब ज्ञान नहीं होता है तो लोग कुछ भी आ, बोलते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि विद्यालय के लड़के गेंद खेल रहे थे, ठीक है। अब देखिए विद्यालय में जो पढ़ते हैं उनको हम क्या कहते हैं, छात्र कहते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, विद्यालय के छात्र गेंद खेल रहे थे, ओके। इसको हम लोग ऐसे बनाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है कि आपका भविष्य उज्जवल है, ठीक है। अब देखो इसमें गलत क्या है, इसमें जो उज्जवल की वर्तनी वही गलत है, आपको ध्यान से देखना है। उज्जवल में दो जा बनते हैं और दोनों जा ही आधे बनते हैं, ठीक है। उज्जवल ऐसे लिखते हैं, उज्जवल, उज्जवल जो है एग्जाम में बहुत बार आता है, क्योंकि ये ना लोग लिखने में गलती कर ही देते हैं, बस एग्जामिनर जो है टफ से टफ क्वेश्चन देने की कोशिश करता है ताकि गलती करें आप, ठीक है। तो आप उज्जवल लिख लिख करके देख लीजिएगा, उज्जवल में दो जा बनते हैं, दोनों ही आधे बनते हैं, ठीक है। तो सही उज्जवल ऐसे लिखते हैं, ठीक है। और बुक्स में भी गलत ही प्रिंट रहता है, बहुत जगह आप देखेंगे ना तो एक आधा जा रहता है, एक पूरा जा रहता है, ठीक है। तो बहुत जगह गलत प्रिंट रहता है, ओके। तो देख लीजिएगा इसमें उज्जवल सही कर लेंगे और सारा सही है, आपका भविष्य उज्जवल है, ओके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि मैं घर ही हूँ, तो मैं घर ही हूँ ये गलत हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मैं घर में ही में हूँ, ठीक है। आप जनरली बात करते हैं, आप ऐसे ही तो बोलते हैं ना मैं घर में हूँ, मैं घर ही हूँ, ऐसा बहुत कम लोग बोलते हैं, ठीक है। अगर बोलते भी हैं तो क्या हो जाएगा, ये अनुचित हो जाएगा, ठीक है, रॉन्ग हो जाएगा। सही क्या हो जाएगा इसका, मैं घर में हूँ, ओके। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि ठंडा घड़े का पानी पिलाइए, ठीक है। अब ठंडा घड़ा नहीं है, ठंडा क्या है, पानी ठंडा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, घड़े का ठंडा पानी पिलाइए। इसको हम लोग शुद्ध करके कैसे लिखेंगे कि घड़े का ठंडा पानी पिलाइए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि पति पत्नी आई हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पति पत्नी, यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका सही, पति पत्नी आए हैं, ठीक है। और ये ऐसा इसलिए हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे दो प, मतलब पति और पत्नी दोनों की बात हो रही है, ठीक है। तो ये बहुवचन हो जाएगा और जहाँ पे बहुवचन होता है वहाँ पे क्रिया भी बहुवचन के अकॉर्डिंग ही लगती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट कह रहा है कि हम हमारे देश के महापुरुषों का अनुसरण करें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारे की जगह पे अपने हो जाएगा, ठीक है। ये ये वाली जो वर्तनी होती, ये वाला जो होता है ना, ये बहुत जगह गलत है, ठीक है। आप बहुत सेंटेंस में देखेंगे तो यही अशुद्धि मिलेगी आपको, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे कि हम अपने देश के महापुरुषों का अनुसरण करें, ओके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि उसके बाद फिर राम का राज्याभिषेक हुआ, ठीक है। तो अब इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, इसको हम लोग कैसे सही करेंगे, उसके बाद राम का राज्याभिषेक हुआ, ठीक है। उसके बाद फिर राम का राज्याभिषेक हुआ की जगह पे क्या हो जाएगा, उसके बाद राम का राज्याभिषेक हुआ, ओके। इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे और आप वर्तनी भी देखिए, देखते रहिए कि राज्याभिषेक कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक फूल की माला चाहिए, ठीक है। तो एक फूल माला में एक फूल तो नहीं होता ना, बहुत सारे फूल होते हैं, तो इसको हम लोग कैसे शुद्ध करेंगे, फूलों की एक माला चाहिए, ठीक है। एक फूल की माला, ये भी बहुत बार आपको देखने को मिलेगा गलत सेंटेंस, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे सही करेंगे कि फूलों की एक माला चाहिए, ठीक है। फूल बहुत सारे होते हैं, माला कितनी होती है, एक एक होती है, तो माला के साथ में एक लगेगा, फूलों के साथ में एक नहीं लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है कि माली एक फूलों की माला लाया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए ऊपर वाला ही सेंटेंस जैसे ऊपर था वैसे ही नीचे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माली फूलों की एक माला लाया, ठीक है। इसको हम लोग कैसे शुद्ध करेंगे कि माली फूलों की एक माला लाया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि आप जाओ, ठीक है। अब देखो अगर हम आप कह रहे हैं तो नॉर्मली ही हम लोग अपने से बड़ों को ही आप बोलते हैं ना, छोटों को भी बोलते हैं, लेकिन अगर हम आप कह रहे हैं तो आपके साथ क्या होगा, जाओ नहीं लगाएंगे हम लोग, क्या लगाएंगे, आप जाइए, ठीक है। यहाँ पे रिस्पेक्ट दे रहे हैं तो यहाँ भी रिस्पेक्ट देंगे, आप जाइए, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे सही करेंगे, यहाँ पे आप जाओ नहीं होगा, ओके। उसके बाद देखिए अगला सेंटेंस, अगला है कि मेरे को बुलाया, तो मेरे को बुलाया नहीं होगा, क्या होगा, मुझे बुलाया, ठीक है। अच्छा मुंबई की तरफ देखो मेरे को तेरे को ऐसे बोलते हैं, लेकिन ये व्याकरण की दृष्टि से गलत हो जाएगा, तो हम इसे क्या सही करेंगे कि मुझे बुलाया, ओके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि वह घोड़े में सवार है, तो घोड़े में, घोड़े के अंदर थोड़ी बैठा है, घोड़े के ऊपर बैठा है, तो हम क्या करेंगे, वह घोड़े पर सवार था, ठीक है। वह घोड़े में सवार था गलत हो जाएगा, इसका सही क्या होगा, वह घोड़े पर सवार था, ओके। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि वे बड़े सज्जन व्यक्ति हैं, ठीक है। वे बड़े सज्जन व्यक्ति, तो सज्जन का मतलब ही होता है कि सज्जन मतलब अच्छा व्यक्ति, सज्जन का मतलब क्या होता है, अच्छा व्यक्ति, तो इसके साथ हम व्यक्ति नहीं लगाएंगे, क्या हो जाएगा, वे बड़े सज्जन हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि वह सज्जन व्यक्ति है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अभी हमने ऊपर वाले में कहा था कि व्यक्ति नहीं होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा वह सज्जन है, ओके। नेक्स्ट कह रहा है कि आप कभी भी आओ मैं आपसे मिलूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपके साथ हम आओ नहीं लगाएंगे, क्या हो जाएगा, आप कभी भी आइए मैं मिलूंगा, ओके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि दुर्घटना में हताहत हुए लोगों की मरहम पट्टी की गई, तो देखिए इसमें अशुद्ध क्या है कि यहाँ पे हुए नहीं होगा, ठीक है। हताहत लोगों ये एक साथ जुड़ेगा, यहाँ पे बीच में हुए नहीं होगा, ठीक है। तो हो जाएगा दुर्घटना में हताहत लोगों की मरहम पट्टी की गई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि मेरे पुकारने पर किताब में तल्लीन युवक ने किताब से मुंह उठाकर मेरी ओर देखा, ठीक है। अब बताइए यहाँ पे क्या शुद्ध हो जाएगा, तो देखिए इसका शुद्ध हो जाएगा कि मेरे पुकारने पर किताब में तल्लीन युवक ने मुंह उठाकर मेरी ओर देखा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे किताब का दो बार प्रयोग हुआ था, ठीक है, यहाँ भी और यहाँ भी। इसमें क्या हुआ, इसमें किताब का एक ही बार प्रयोग हुआ, तो डायरेक्टली हम लोग एक बार प्रयोग करेंगे, मेरे पुकारने पर किताब में तल्लीन युवक ने मुंह उठाकर मेरी ओर देखा, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, युवक ने किताब से मुंह उठाकर मेरी ओर देखा, ये एक्स्ट्रा वर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो किताब का दो बार प्रयोग करना अनुचित हो जाएगा, ठीक है, तो हम एक ही बार प्रयोग करेंगे, ओके। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि धार्मिक असहिष्णुता को देखकर महात्मा गांधी की मृतक आत्मा को कितना संताप होता होगा, ओके।
अब देखिए यहाँ पे क्या गलत हो जाएगा, तो देखिए इसमें एक शब्द का प्रयोग हुआ मृतक। तो अब जब महात्मा गांधी की आत्मा है तो जाहिर सी बात है वो मृतक की ही आत्मा होती है ना, तो यहाँ पे वो वो मतलब उनकी मृत्यु हो चुकी तभी उनकी आत्मा के बारे में बात की जा रही होती है ना, तो यहाँ पे महात्मा गांधी के साथ हम मृतक नहीं जोड़ेंगे, ठीक है, डायरेक्टली हम कहेंगे महात्मा गांधी की आत्मा को कितना संताप होता होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, तो सेंटेंस को आप बहुत अच्छे से पढ़िए तभी पता चलेगा इसमें क्या एक्स्ट्रा वर्ड दिया गया है, उस एक्स्ट्रा वर्ड को हमें हट, हटाना है। अगर कोई वर्तनी अशुद्धि है तो उस वर्तनी को हमें सही करना है। अगर अगर सर्वनाम का दो बार प्रयोग हुआ, मतलब एक ही शब्द दो बार रिपीट हुआ तो उसे हमें सही करना है। एक बार ही देखना है कि एक बार से क्या सेंटेंस सही हो सकता है, अगर हो सकता है तो दो बार हम बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे किसी भी शब्द को। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि आप कौन से मकान में रहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कौन से की जगह पे क्या हो जाएगा, आप किस मकान में रहते हो, ठीक है, इसको हम डायरेक्टली कह सकते हैं कि आप किस मकान में रहते हैं। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट सेंटेंस कह रहा वह गर्म आग से हाथ सेक रहा था। तो भाई आग है तो गर्म तो होगी, जाहिर सी बात है ना, तो आग के साथ हम कभी भी गर्म नहीं लगाएंगे, बर्फ़ के साथ कभी भी हम ठंडे शब्द का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जैसे ठंडा बर्फ़, तो बर्फ़ है सबको पता है वो ठंडा ही होता है, ठीक है, तो उसके साथ हम क्या करेंगे, ठंडा नहीं लगाएंगे, आग के साथ हम गर्म नहीं लगाएंगे। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि मैं आपका दर्शन करने आया हूँ, ठीक है, तो करने आया हूँ की जगह पर हेतु आया हूँ ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब ज़्यादा शुद्ध होता है, ठीक है, मैं आपके दर्शन हेतु आया हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे ये सेंटेंस ज़्यादा ही शुद्ध है, इसलिए हम यहाँ पे करने आया हूँ की जगह पर हेतु आया हूँ जो है लिखेंगे, ठीक है। आप लोग डायरेक्टली इस ऐसे ही बोला भी करिए, जब जब ऐसे बोलेंगे ना हिंदी को, अगर हिंदी की तरह से बोलेंगे ना तो ये अशुद्धियाँ होंगी ही नहीं, ठीक है। हिंदी इंग्लिश सब मिक्स करके हम लोग बोलते हैं ना, कभी कभी तो कुछ भी बोल देते हैं, ठीक है, तो उसे हमें शुद्ध करने की ज़रूरत है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। और यहाँ पे ना जो आपका है वहाँ पे भी आपके हो जाएगा, ठीक है, आपका दर्शन नहीं होता, आपके दर्शन होता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि पिताजी कल सवेरे आ गया, तो आ गया नहीं, पिताजी कौन है, हमसे बड़े हैं, तो बड़ों के बड़ों का नाम हम कैसे लेते हैं हिंदी में, जब भी बड़ों का नाम लेते हैं, बड़ों के बारे में कुछ कहते हैं तो वहाँ पर हम रिस्पेक्टिव वर्ड लगाते हैं, वहाँ पे बहुवचन से बहुवचन लगाते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पिताजी कल सवेरे आ गए, तो यहाँ पे क्रिया को हम बहुवचन के तरह प्रयोग करते हैं, ठीक है, जब भी हम किसी अपने से बड़े का नाम लेते हैं, जैसे कि मिस्टर शर्मा आ गए, ठीक है, वो आ गया नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, अगला देखिए, अगला है कि प्रत्येक भारत के राज्य में एक मुख्यमंत्री होना चाहिए। तो प्रत्येक भारत के दस पंद्रह भारत थोड़ी, एक ही भारत है ना, तो भारत के साथ हम प्रत्येक नहीं लगाएंगे। कैसे इसको बनाना है कि भारत के प्रत्येक राज्य में एक मुख्यमंत्री होता है, ठीक है, इस टाइप से हो जाएगा, भारत के प्रत्येक राज्य में एक मुख्यमंत्री होता है। तो भारत के साथ हम प्रत्येक नहीं लगाएंगे, बल्कि भारत के बाद प्रत्येक लगाएंगे। ओके, अगला देखिए कि वह आरोग्य हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, आरोग्य आरोग्य से ज़्यादा अच्छा शब्द कौन सा रहेगा? वह स्वस्थ हो गया, ठीक है। इसको हम कैसे बनाएंगे? इसको हम लोग बनाएंगे वह स्वस्थ हो गया, ठीक है। आपको देखना है कि आप ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा शुद्ध सेंटेंस कैसे बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि नेताजी को एक गुलाब की माला पहनाई, ठीक है। तो एक गुलाब की माला नहीं, नेताजी को गुलाब की एक माला पहनाई, ठीक है, ये इस टाइप से हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि वाक्य के अंतर्गत प्रयुक्त शब्द सदोष है, ठीक है। अब सदोष की जगह पर हम क्या लिखेंगे? त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। इसके जगह पर क्या यूज होगा? इसके जगह पर हम लिखेंगे कि त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। जो भी आपका सेंटेंस है इसमें जो शब्द दिया है वो कैसा है, उसमें उसमें कोई त्रुटि है, ठीक है। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि वर्षा में ना जाने कितना बेसुमार जीव उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए, इसमें तो गलतियों की भरमार हो गई है। इसमें क्या हो जाएगा? वर्षा में ना जाने कितने जीव उत्पन्न होते हैं, ठीक है, इस टाइप से हो जाएगा, ठीक है। बेसुमार जीव होते हैं, ये सब नहीं होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? डायरेक्टली हो जाएगा वर्षा में ना जाने कितने जीव उत्पन्न होते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला हो जाएगा उस पतिव्रता को छूने का उत्साह कौन करेगा। तो उत्साह नहीं होगा, दुस्साहस होता है ना, कि अगर हम कोई भी गलत काम कर रहे हैं ना तो उसका दुस्साहस होता है। उत्साह तो अच्छे काम के लिए होता है, पॉजिटिव चीज़ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उस पवित्रता को छूने का दुस्साहस कौन करेगा, ठीक है, इस टाइप से इसको बनाएंगे हम। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि मुझे रोटी खाना है, ठीक है। तो रोटी क्या होता है, रोटी को हम स्त्रीलिंग में रखते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा मुझे रोटी खानी है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट कह रहा है कि कुछ स्थलों में ऐसा कहा गया है, तो में नहीं होता है। जब भी हम बात करते हैं ना किसी स्थान पे तो हम बोलते हैं कुछ वो वाला स्थान है उस पर ऐसा कहा गया है, ठीक है, उस पर होता है, ठीक है, कुछ स्थलों पर ऐसा कहा गया है, ठीक है, में नहीं होता है, पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है कि उसने तरह तरह का रूप धारण किया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसने तरह तरह के रूप धारण किए। अब यहाँ पे तरह तरह की मतलब तरह तरह का, तो यहाँ पे तरह तरह मतलब बहुत प्रकार की, जब बहुत प्रकार की मतलब बहुवचन की बात हो रही है तो यहाँ पे किया की जगह पर किए हो जाएंगे और यहाँ पे का की जगह पर के हो जाएगा, ठीक है। उसने तरह तरह के रूप धारण किए। आपको वचन और लिंग, संज्ञा, सर्वनाम सबका बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि एकता से उन्नति होती है। अब देखिए एकता की कितनी घोर बेइज्जती करी गई है, ठीक है, ये बहुत ही गलत लिखा है। क्या होता है जनरली एकता होता है जो बहुत ही सिंपल सा एक शुद्ध मतलब छोटा सा सरल सा शब्द है, ठीक है। इसको एकदम ऐसे, इसको एकदम इतनी बुरी तरह से बिगाड़ दिया गया है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एकता से उन्नति होती है, ठीक है। उन्नति आप देख लीजिए कैसे लिखा जाएगा ताकि आप कहीं भी गलत ना करें। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि कोयल का कंठ सबसे मधुर है, तो सबसे मधुर के लिए एक शब्द हम क्या यूज़ करते हैं, मधुरतम, सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोयल का कंठ मधुरतम है, ठीक है।
अगला है कि उसे मरणोपरांत के बाद राष्ट्रीय सम्मान मिला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे उसे मरणोपरांत राष्ट्रीय सम्मान मिला, ठीक है, के बाद नहीं हो जाएगा, मरणोपरांत इसका मतलब ही होता है मरने के बाद, ठीक है। मरणोपरांत का मतलब क्या होता है, मरने के बाद। तो यहाँ पे जो के बाद आ रहा है ये तो ये तो एक्स्ट्रा वर्ड हो जाएगा ना, और एक्स्ट्रा वर्ड्स का यूज़ हमें नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ उसके बाद देखिए नेक्स्ट कह रहा है कि यह घी की शुद्ध दुकान है, ठीक है। तो यह शुद्ध घी की दुकान है, घी की शुद्ध दुकान नहीं है, घी की दुकान घी से थोड़ी बनी है, क्या हो जाएगा, यह शुद्ध घी की दुकान है। तो यहाँ पे हम लोग ऐसे इसको सही कर लेंगे। अगला देखिए, अगला है कि दिल्ली अपने देश की सबसे बड़ी राजधानी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दिल्ली अपने देश की राजधानी है, ठीक है, क्योंकि अब दिल्ली ही तो राजधानी है ना, तो यहाँ पे हम बड़ी नहीं लगाएंगे, ठीक है। क्या लगाएंगे कि दिल्ली अपने देश की राजधानी है, ठीक है। वो बड़ा शहर है वो अलग बात है, राजधानी है वो अलग बात है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि मैं बोल दिया था कि आज ना आए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोल दिया था नहीं, क्या हो जाएगा, मैंने कह दिया था कि आज ना आए, ठीक है। मैंने कह दिया था, मैं मैं बोल दिया था, ये तो बहुत ही रूड हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, मैंने कह दिया था, इस टाइप से हम लोग प्रयोग करेंगे। अगला देखते हैं। उसके बाद देखिए अगला सेंटेंस, अगला कह रहा है कि आधा किलो शुद्ध गाय का दूध ले आओ। तो गाय शुद्ध नहीं, दूध शुद्ध चाहिए ना, तो क्या हो जाएगा, आधा गाय का आधा किलो शुद्ध दूध ले आओ, ठीक है। शुद्ध दूध के साथ लगाएंगे, गाय के साथ नहीं लगाएंगे, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला है कि महात्मा गांधी ने देश के लिए अनेक यंत्र यंत्रणाएं को सहन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे को नहीं होगा, ठीक है, और सारा सही हो जाएगा। महात्मा गांधी ने देश के लिए अनेक यातना यातनाएं सहन की है, ठीक है, यंत्रणाएं सहन की है। तो यहाँ पे को नहीं होगा, ठीक है, को एक एक्स्ट्रा वर्ड है, इसको हम हटा देंगे और सारा सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अगला सेंटेंस, अगला सेंटेंस है कि वहाँ चेचक के खतरे का डर है, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो खतरा और डर और भय ये सब तो आपस में पर्यायवाची होते हैं ना, तो एक साथ हम दोनों का प्रयोग नहीं कर सकते, तो हम सिर्फ नॉर्मली कहेंगे कि वहाँ चेचक का डर है, ठीक है। खतरा है, डर है, ये सब आपस में पर्यायवाची हो जाते हैं और एक साथ एक साथ हम दो दो शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे एक ही चीज़ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ डर ही कर दीजिए या तो फिर सिर्फ खतरा ही लिख दीजिए, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि भारत की आज की वर्तमान स्थिति ठीक नहीं है। अब इसमें भी देखिए दो शब्दों का प्रयोग किया गया और एक ही चीज़ के लिए किया गया कि आज की, आज की और वर्तमान। वर्तमान का मतलब ही होता है कि आज इस समय ना, तो यहाँ पे हम आज की नहीं लिखेंगे, सिर्फ लिखेंगे कि भारत की वर्तमान स्थिति ठीक नहीं है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि हिमालय पर्वत सबसे ऊंचा पर्वत है। अब देखिए यहाँ भी पर्वत और यहाँ भी पर्वत, तो एक से भी तो काम चलाया जा सकता है ना। तो हिमालय पर्वत का नाम है ना, तो सबको पता है कि हिमालय पर्वत की ही हम बात कर रहे हैं, तो इसमें हो जाएगा हिमालय सबसे ऊंचा पर्वत है। ठीक है, अगला देखिए। अगला है कि वे जब वाराणसी आए तो अपने साथ कई मित्रों को ले गए। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इसका शुद्ध क्या हो जाएगा, वे जब वाराणसी आए तो यहाँ पे पहले तो कॉमा लगेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक सेंटेंस कंप्लीट हो गया। फिर तो अपने साथ कई मित्रों को ले आए, ले गए नहीं होगा, क्या होगा, जब वो आए तो अपने साथ कई मित्रों को ले आए। ठीक है, तो यहाँ पे हमें याद रखना है कि क्या होगा, यहाँ पे अगर आना है तो यहाँ पे भी आना ही होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है कि कई रेलवे के कर्मचारियों ने अवकाश लिया। ठीक है, तो अब यहाँ पे कई रेलवे, कई रेलों ने थोड़ी अवकाश लिया था, क्या हो जाएगा, रेलवे पहले हम लिख देंगे, उसके बाद कई कर्मचारियों की बात हो रही है ना, तो कर्मचारियों के साथ कई लगेगा, रेलवे के कई कर्मचारियों ने अवकाश लिया, इस टाइप से हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए। अगला है कि साहित्य और समाज का घोर संबंध है, तो घोर संबंध नहीं होता है, कैसा संबंध होता है, घनिष्ठ। ठीक है, और घनिष्ठ में भी ठा होता है, टा नहीं होता, आपको वर्तनी का भी ध्यान रखना है। साहित्य और समाज का, समाज का घनिष्ठ संबंध है। ठीक है, अगला देखिए। अगला है कि तब शायद यह कल जरूर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसको हम कैसे बनाएंगे, तब शायद यह कल हो जाए। ठीक है, जरूर नहीं लगाएंगे हम यहाँ पे, इसको डायरेक्टली हम ऐसे बनाएंगे, तब शायद यह कल हो जाएगा। ठीक है, और एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे देखिए शायद, ठीक है, और यहाँ पे ज़रूर, तो ये दोनों विरोधाभास शब्द हो गए ना, और दो विरोधाभास शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक है, इसमें से एक ही का प्रयोग करना उचित होगा। ओके, अगला देखिए। अगला है कि लड़का मिठाई लेकर भागता हुआ घर आया। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लड़का मिठाई लेकर दौड़ता हुआ घर आया। ठीक है, तो यहाँ पे हम भागते के स्थान पर दौड़ते का प्रयोग करेंगे, ज़्यादा उचित रहेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतने ही फिफ्टी क्वेश्चंस। कल के वीडियो में हम लोग आगे के फिफ्टी क्वेश्चंस करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।